तो सभी को जय हिंद, जय भारत। मैं जुवेश कुमार स्वागत करता हूं आपका defence adda 247 पर। तो सभी लोगों का वेलकम है। चलिए जल्दी से सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आई होप सभी लोगों को मेरी आवाज़ साफ सुनाई दे रही हो। और <laughs> सारे चाय पी के आ रहे हैं, हाँ बस चाय पी के आ रहे हैं आपकी। चलिए तो शुरू करते हैं आज के सेशन को। आज का सेशन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आज हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और ध्यान रखिएगा मैंने जो क्वेश्चन पेपर आपके लिए आज सेट मतलब बनाया है या रिसर्च करी है वो 2011 से क्या-क्या चेंजेस हुए हैं उन सबको हम डिस्कस करते हुए चलेंगे। ओके, और सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करेगा। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, Previous Year Questions पर डिस्कशन है ये, ठीक है। पहला सेशन, पहला क्वेश्चन आपके तरंग चौरसिया, अभि मिश्रा, आकाश, समीक्षा, अलका एंड आदित्य कश्यप, यशवंत सैनी, निक्की राठी, पूर्वी गुप्ता और पिंकी सिन्हा। तो सभी को गुड इवनिंग, जय हिंद, जय Bharat to all of you my dear दोस्तों। चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, who is the supreme commander of Indian armed forces. अब ये पॉलिटी से क्वेश्चन पूछा गया है। आर्टिकल 53, आर्टिकल जो 53 है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, ओके, आर्टिकल 53 है ना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वो ये बताते हैं कि जो प्रेसिडेंट होंगे ना वो यूनियन ऑफ इंडिया यानी भारत संघ के, ओके, जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होंगे वो आपके यूनियन ऑफ इंडिया के तो एग्जीक्यूटिव पावर होंगे ही, साथ ही सुप्रीम कमांडर होंगे यूनियन की जितनी भी आर्म फोर्सेस हैं। जब नीली वर्दी पहनोगे और शपथ लोगे ना, ओथ सेरेमनी होगी जिसे पिप, जिसे पासिंग आउट परेड या पिपिंग सेरेमनी, तो उसमें आपको राष्ट्रपति के नाम द्वारा ही शपथ लेनी होती है। I will as a duty bound honestly and faithfully. चलो इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या है? Option number A, National Defence Academy Khadakwasla. Okay, National Defence Academy Khadakwasla sixteenth of May या सिक्सटीन्थ ऑफ जून 1955 में इसको बनाया गया था। तो इसका इनॉग्रेशन किसने करा था? पहले ये आईएनए के नाम से, इंडियन नेशनल एकेडमी के नाम से दिल्ली में था। उसके बाद इसे नेशनल डिफेंस एकेडमी को पुणे में शिफ्ट किया गया, खड़कवासला में। तो इसकी जो स्टैब्लिशमेंट है या इसका इनॉग्रेशन किस पर्सन के द्वारा किया होगा? तो उस समय के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा दिया गया था। सेवा परमो धर्म, सर्विस बिफोर सेल्फ, एनडीए का आदर्श वाक्य है। इस समय हमारे जो चीफ ऑफ आर्मी, नेवी और एयरफोर्स स्टाफ है, तीनों ही एनडीए पास आउट है, यानी तीनों ही एनडीए से बिलोंग करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला question, the highest gallantry award which could be given in peace time. Okay, highest gallantry award peace time में आपका किसको दिया जाता है? अशोक चक्र। ध्यान रखिएगा, हवलदार Bachittar Singh, Bachittar B A C H I T E I, Havildar Bachittar Singh को सबसे पहले 1954 में अशोक चक्र दिया गया था। परमवीर चक्र आपका दिया गया था सबसे पहले मेजर सोमनाथ शर्मा को। किसको दिया गया था, गया था? मेजर सोमनाथ शर्मा। और दोनों को ही कश्मीर वॉर के लिए दिया गया था, ठीक है, दोनों को ही कश्मीर वॉर के लिए दिया गया था। अशोक चक्र सिविलियन को भी मिला है, ओके। अशोक चक्र किसको मिला है? एक सिविलियन को भी मिला है, नीरजा भनोत, ठीक है। मूवी भी आई थी नीरजा, तो नीरजा भनोत को ये एकमात्र और सबसे पहली वुमेन है जिन्हें क्या दिया गया है, नीरजा भनोत को अशोक चक्र दिया गया, नीरजा भनोत, ठीक है। स्पेलिंग में थोड़ी गलत लिख रहा था, ओके, भनोत है, टी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आ, ये 2011 का क्वेश्चन है, तब तेजस बना नहीं था। वैसे तेजस के बारे में बता दूं, तेजस की इस वक्त इस वक्त दो स्क्वाड्रन है हमारी, एक है flying daggers, okay, flying daggers सबसे पहली स्क्वाड्रन आपकी तेजस की यही है फ्लाइंग डैगर्स, और दूसरी है फ्लाइंग बुलेट्स, ओके, दूसरी क्या है फ्लाइंग बुलेट्स। ये दो स्क्वाड्रन है अभी आपकी इंडियन AIRFORCE में तेजस की। ये स्क्वाड्रन नंबर 45 है और ये स्क्वाड्रन नंबर 18 है, ठीक है। और ये जो फ्लाइंग बुलेट्स है ना, इन्हें सुलूर एयरबेस में डिप्लॉय किया गया है, सुलूर तमिलनाडु में, ओके। क्यों? क्योंकि चाइना पे कंट्रोल रखने के लिए। तो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट कौन सा है आपका? तेजस। आपका जो चक्रा है, ठीक है, चक्रा क्या है? चक्रा आपकी भारत की फर्स्ट फर्स्ट एटॉमिक सबमरीन है, एटॉमिक सबमरीन है। आपको आगे मैं बताऊंगा। और ये जो सबमरीन है ना आपकी चक्रा, ये अकुला क्लास है। सबमरीन में तीन टाइप की इंडिया यूज करता है, अकुला क्लास, स्कॉर्पियन क्लास और Arihant class. Akula class nuclear powered, Scorpene class diesel powered, Arihant class. Arihant class की जो होती है ना, न्यूक्लियर तो होती है, लेकिन वो एस एल बी एम यानी सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल को लॉन्च कर सकती है, यानी पानी के अंदर से मिसाइल लॉन्च कर सकती है। तो अरि अरिहंत जो हमारी, हमने खुद न्यूक्लियर सबमरीन जो बनाई है वो आपकी जो है ना, उससे हम एस एल बी एम लॉन्च कर सकते हैं, जिसे के फोर के नाइन यानी सागरिका के नाम से हम जानते हैं। ओके, ब्रह्मोस क्या है? ब्रह्मोस मोस्कोवा नदी आपकी रशिया की और भारत की ब्रह्मपुत्रा नदी। उसके बाद 2014 में क्वेश्चन आया था, तो ये क्या है? सुपरसोनिक मिसाइल है। अभी 2020 में हमने पहले इसकी जो रेंज थी 300 किलोमीटर थी, लेकिन 2020 में हमने इसकी जो रेंज है वो 1400 किलोमीटर कर दी है। Squadron number triple two tiger shark, Squadron number triple two tiger shark, मेरा एक स्टूडेंट है वो अभी क्यू आर टी में लगा हुआ है, वाई, वाई ग्रुप से गया था, तो अभी वो यहाँ पे डिप्लॉयड है। मैंने कहा टाइगर शार्क देखे, कह रहे हाँ। तो squadron number twenty triple two tiger shark, ये सू थर्टी एम के आई, ओके, सू थर्टी एम के आई की फाइटर स्क्वाड्रन है जिसमें आपका ब्रह्मोस मिसाइल को फिट किया गया है। और ये आपका कहाँ पे डिप्लॉयड है? तंजौर में। लेकिन एक बात है, <clears throat> ओके, आप लोग यार मतलब सच्ची, खैर कोई नहीं, हम तो पढ़ाएंगे, लेकिन सेशन को शेयर वेयर करो। आगे बढ़ते हैं। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, जरा आंसर देना इस क्वेश्चन का क्या होगा, देखूं जरा आंसर क्या दोगे इसका, और सेशन को शेयर और लाइक, लाइक जरूर करेगा। सचिन रायकर, पृथ्वी मिसाइल सेकंड एक न्यूक्लियर कैपेबल, uh, बैलिस्टिक मिसाइल है, बैलिस्टिक मिसाइल है बिल्कुल, uh, और it has maximum range of 100 kilometre. भाई बोफोर्स का गोला ही हम 60 किलोमीटर मार देते हैं, तो मिसाइल हम, अ, 100 किलोमीटर क्या, मिसाइल जो होती है वो 200 किलोमीटर या 150 किलोमीटर से ज़्यादा की होती है, तो आपका ये सेकंड स्टेटमेंट नहीं होगा। ये भारत की पहली मिसाइल थी, एपीजे अब्दुल कलाम साहब ने डेवलप करी थी पृथ्वी मिसाइल, इसीलिए उन्हें मिसाइल मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। यानी first and three, option number C इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। सेशन को यार शेयर वेयर करो फटाफट जल्दी से, और बच्चों को जोड़ो यहाँ पे फटाफट तेजी के साथ। अगला सिम्बेक्स, ओके, एक मिलिट्री एक्सरसाइज है, ये उन्नीस सौ चौरानवे से शुरू हो रही है। जी हाँ बिल्कुल उन्नीस सौ चौरानवे से हो रही है। It has access, it is an exercise between Indian navy and Sri Lanka. नहीं, क्योंकि श्रीलंका के साथ जो हमारी मिलिट्री एक्सरसाइज होती है उसका नाम होता है स्लाइनेक्स। ओके, उसका नाम क्या होता है? स्लाइनेक्स। और ध्यान रखिएगा श्रीलंका के साथ जो हमारी आर्मी एक्सरसाइज होती है, मेरे को तो रटे पड़े हैं, आपको इसी तरीके से करवा दूंगा। श्रीलंका के साथ जो हमारी आर्मी एक्सरसाइज है ना उसका नाम होता है मित्र शक्ति, ध्यान रखिएगा। और ये अंडमान सी में 2004 में की गई थी। जी हाँ, तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही है। यानी ये करंट अफेयर के बेसिस पे क्वेश्चन पूछा गया था। आप यहाँ पे देखिएगा ये करंट अफेयर के बेसिस पे क्वेश्चन पूछा गया था। ये AFCAT के एग्जाम का पेपर है, बहुत मुश्किल से अरेंज करे हैं मैंने। अगला क्वेश्चन धनुष क्या। अब ये जो क्वेश्चन है ना, ये देखो, ये जो क्वेश्चन है ना, ये 2011 का क्वेश्चन है, लेकिन अगर ये 2015 के बाद पूछा जाए ना तो डिफरेंट हो जाएगा। 2011 में धनुष जो था नेवल वेरिएंट था पृथ्वी मिसाइल का। 2015 में हमने बोफोर्स गन का, बोफोर्स गन का प्रोटोटाइप बनाया, ठीक है, प्रोटोटाइप बनाया है, यानी उसकी फर्स्ट कॉपी बनाई है जिसे हमने धनुष बुलाते हैं, ठीक है। तो धनुष क्या है, इंडिया ने खुद बनाई है, मतलब एक तरीके से बोफोर्स गन ही है, उसको नाम क्या दिया है, धनुष। और ये एल एन टी ने ना, लार्सन एंड टॉर्बो ने बनाई है। आगे बढ़ते हैं, अगला question, who was the first, uh, commander of in chief of Indian Air Force in independent India? जल्दी से बताएगा। वैसे आपका जो एयर मार्शल सुब्रतो, ठीक है, ये तो पहले फर्स्ट, uh, क्या थे आपके, uh, इंडियन थे जो इंडियन एयरफोर्स को जिन्होंने हेड करा था।
Field marshal K M Cariappa साहब फिफ्टींथ ऑफ जैन 1950 को इंडियन आर्मी की कमान संभाली थी, तो इसी वजह से आर्मी डे मनाया जाता है। इंडियन AIRFORCE इंडिपेंडेंट इंडिया के थे पहले थॉमस वॉकर एमरिस्ट। क्या कौन थे? थॉमस वॉकर एमरिस्ट। उसके बाद आपका कौन बने थे? आपके बने थे एयर मार्शल सुब्रोतो। ओके, और सैम बहादुर तो भारत के फर्स्ट फील्ड मार्शल है, तो भारत के क्या है? फर्स्ट फील्ड मार्शल है। अरे ए क्यों आंसर दे रहे हो? यश नामदेव। फील्ड मार्शल हमेशा आर्मी में दिया जाता है। जैसे आपके AIRFORCE के एयर मार्शल कौन है, जल्दी से बताओ उनका नाम क्या है। ओके, जल्दी से बताओ उनका नाम क्या है। एयर मार्शल कौन है? Air marshal of Indian AIRFORCE, जल्दी से बताओ उनका नाम क्या है। Air marshal of Indian AIRFORCE, okay, air marshal of Indian AIRFORCE कौन है? अर्जन सिंह, ठीक है। तो इंडियन AIRFORCE में एयर मार्शल लगता है, फील्ड मार्शल आपका किस में लगता है? आर्मी में। ओके, तो अर्जन सिंह ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। आ, अब इंडिया कौन सी आईसीबीएम पर वर्क कर रहा है? आईसीबीएम होता है इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में हिट करने वाली मिसाइल। ओके, एट एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में हिट करने वाली मिसाइल को क्या बोलते हैं? इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल बोलते हैं। तो इंडिया ने अग्नि पाँच तक डेवलप कर लिया है, ठीक है, अग्नि फिफ्थ तक हमने डेवलप कर लिया है। और अग्नि फिफ्थ की जो हमने टेस्ट करा है, इसकी जो रेंज है वो पाँच हज़ार किलोमीटर तक है। अब हम इसे दस हज़ार किलोमीटर तक कर रहे हैं। ये हमने दो हज़ार पंद्रह में ही कर लिया था, तो अब हमारा टारगेट है अगली सिक्स्थ का। इसमें हमने रेंज रखी है कि हम दस हज़ार किलोमीटर तक की दूरी को तय किया जाए, दस हज़ार किलोमीटर की दूरी तक को भी की दूरी किया जाए। Air marshal, okay, air marshal, okay, अभी तो आर के एस भदौरिया बोलते हैं, air marshal, marshal of the AIRFORCE बोलेंगे उन्हें, ठीक है। चलो ओके, एक्सरसाइज मालाबार एक ट्राइलेटरल एक्सरसाइज है। ये नाइनटीन नाइंटी टू में मालाबार तट पे शुरू हुई थी, नाइनटीन नाइंटी टू पे मालाबार तट पे शुरू हुई थी, तब से इसका नाम क्या पड़ गया? मालाबार एक्सरसाइज पड़ गया। मालाबार आपका केरल के तट को पड़ता है। दो हज़ार पंद्रह में इसमें जापान शामिल हुआ, ठीक है, दो हज़ार पंद्रह में, और दो हज़ार बीस में इसमें आपका ऑस्ट्रेलिया शामिल हुआ। तो क्वाड कंट्री, बहुत इजी क्वेश्चन था। खैर आगे बढ़ते हैं। नमस्कार राजन तोमर, ओके, कैसे हैं सर आप? वेलकम है आपका। आगे बढ़ते हैं। Who became the first woman officer to be given permanent commission in the Indian Air Force? Squadron leader Minty Agarwal. Squadron leader Minty Agarwal जो है, इन्होंने विंग कमांडर अभिनंदन को गाइड करा था एफ सिक्सटीन के लिए। ये तो आपका रेडार ऑपरेटर है, ठीक है। आपका गुंजन सक्सेना के ऊपर मूवी बनी है, इनका नाम है wing commander Shailaja Dhami. Okay, wing commander Shailaja Dhami जो इंडियन AIRFORCE में पहली, अभी हाल ही में तो परमानेंट कमीशन दी गई है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है आपका? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे रहा, first woman to climb Mount Everest. Okay, first woman, तो बचेंद्री पाल तो पहली भारतीय थी जिनको ताइवा इनका नाम है। ओके, जापान की महिला थी ये, ठीक है, जापान की महिला थी और ये पहली वुमेन थी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को लड़ा था। तेनजिंग नोर्गे नेशनल अवार्ड होता है एक, ठीक है, भारत सरकार देती है तेनजिंग नोर्गे नेशनल अवार्ड। ये Tenzing Norgay national award adventure के क्षेत्र में दिया जाता है। किसमें दिया जाता है? एडवेंचर के क्षेत्र में दिया जाता है। एंड गाइज सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। एक क्वेश्चन छूट गया, कौन सा छूट गया? ओके हाँ, ये ये जरा ध्यान दो। First women to receive sword of honour in Indian air force, okay, Indian army. Indian army में स्वॉर्ड ऑफ ऑनर लेने वाली पहली महिला कौन सी है? दिव्या अजीत कुमार, पुनीता अरोड़ा, प्रिया झिगनान, मिताली मधुमिता। ध्यान रखिएगा 2015 का जो रिपब्लिक डे परेड था, जो उसमें मार्चिंग कंटिंजेंट को लीड करा था वो एक वुमेन ऑफिसर ने करा था। ओटीए से पास आउट हुई थी 2015 में और इन्हें पहला स्वॉर्ड ऑफ ऑनर मिला था। इनका नाम है Divya Ajit Kumar. Army supply corps से इनका संबंध है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भारत के पहले एनएसए कौन थे? एनएसए की पोस्ट हमने 1998 में बनाई थी जब अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री बने थे। उसी साल हमने न्यूक्लियर टेस्ट भी करे थे 11 मई को। ओके, और 11 मई को हम हर साल नेशनल टेक्नोलॉजिकल डे के तौर पे सेलिब्रेट करते हैं। तो ब्रजेश मिश्रा जो थे वो क्या थे उस समय के एनएसए। ब्रजेश मिश्रा को आपका फॉरेन रिलेशंस का बहुत तगड़ा अनुभव था, यानी एक्सपीरियंस था, इसी वजह से उन्हें चुना गया था। अब आज की डेट में जो हमारे एनएसए हैं उनका नाम है मिस्टर अजीत डोभाल और मेरे हिसाब से वो बहुत ही बेस्ट एनएसए हैं क्योंकि वो पर्दे के पीछे काम करने में माहिर होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। पुनीता अरोड़ा पहली लेफ्टिनेंट थी, जी हाँ बिल्कुल। ओके, भारत का पहला एयरक्राफ्ट कैरियर कौन सा? आईएनएस विक्रमादित्य, ये तो अभी एक्टिव है, ठीक है, ये तो अभी एक्टिव है। और आईएनएस विक्रांत अभी हम बना रहे हैं, ठीक है, आईएनएस विक्रांत अभी हम बना रहे हैं। ओके, ये अभी क्या है, मैन्युफैक्चर हो रहा है, मैन्युफैक्चर हो रहा है, लेकिन हमारे पास आईएनएस विक्रांत पहले भी था, ठीक है, आईएनएस विक्रांत ये तो जो इंडिया अपना खुद का एयरक्राफ्ट कैरियर बना रहा है उसका नाम आईएनएस विक्रांत है। इससे पहले आईएनएस विराट था, इसको भी हमने अब रिटायर कर दिया, इसको भी अब काट कर इससे और चीज़ें बनाई जाएंगी। और गाइस इस सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर करो, सेशन को यार लाइक और शेयर ज़रूर करो यार। Only thirty one students are watching this, what is this? Okay, INS Vikrant इसका आंसर है। अरे बाइक नहीं बनी थी क्या? हाँ, विक्रांत करके। ओके, अगला क्वेश्चन। अब ये आपका जो AFCAT 2021 में जो एग्ज़ाम हुआ है उसका बाबर का रियल नाम पूछा था, तो बाबर का रियल नाम था ज़हीरुद्दीन बाबर, यानी आपसे हिस्ट्री का कितना फैक्चुअल क्वेश्चन पूछा, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि भाई पैरा एथलीट का नाम बताओ जिसने पहला ओलंपिक गोल्ड मेडल जीता था। तो मुकुल पटेकर जो थे ये स्विमर थे और ये हिंडलबर्ग में, ध्यान रखिएगा, पहली बार पैरा ओलंपिक 1948 में लंदन में आयोजित करे गए थे और इससे एक दिन, इससे अगले दिन जो पूछा गया था वो पता क्या पूछा गया था कि पहली फीमेल का नाम बताओ जिन्होंने पैरा ओलंपिक में क्या जीता था, गोल्ड जीता था, तो उनका नाम था दीपा मलिक। इस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए थे और defence adda का एक एक पढ़ाया हुआ ना क्वेश्चन क्लास में आया था, ठीक है। जैसे कि ये वाला official language of the United Nation, मैंने कई बार बच्चों को बताया था कि भाई यूनाइटेड नेशन में छः ऑफिशियल लैंग्वेज होती हैं, उसमें से एक इसमें से चूज़ नहीं करनी थी। ओके, तो आपकी ऑफिशियल लैंग्वेज कितनी होती है यूनाइटेड नेशन की? छः, जिसमें आपका अरबिक, चाइनीज़, इंग्लिश, फ्रेंच और रशियन और स्पेनिश आपका होता है। यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो फाउंडेशन है वो आपका चौबीस अक्टूबर चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Who appoint जज इन दी हाई कोर्ट, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है आपका। हाई कोर्ट में आर्टिकल 214 के तहत आपका हाई कोर्ट में जज कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अपॉइंट करता है। भारत में इस समय कितने हाई कोर्ट है? 25 हाई कोर्ट है, ठीक है। भारत में इस समय 25 हाई कोर्ट है। अगला question, the distance between the net service and non, okay, जो कितना होता है? Six feet six inch. Sports में हमेशा इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। और देखिए कितना एक पूछा था, ये पूछा था कि भाई आपको ये बताना है कि distance between net and service line के बीच में कितना होता है। तो यहाँ पे आपको ये एक इस तरीके का क्वेश्चन पूछा गया था कि नेट और सर्विस लाइन में कितना होता है। तो नेट और सर्विस लाइन में सिक्स साढ़े छः फीट का डिस्टेंस होता है। कितना होता है? साढ़े छः फीट का। अगर आपने स्पोर्ट्स खेला होगा और इतना तो आइडिया हमें लग जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, रेडर वर्ड कौन से स्पोर्ट्स है? अब ये ना ऑप्शन तो पता नहीं लगे थे उस समय, तो रेडर वर्ड जो था आपका आपका खो खो में भी होता है और कबड्डी में भी होता है, तो इस वजह से यहाँ पे खो खो और कबड्डी आपको दोनों दिखाई दे रहे होंगे। इस वजह से आपको खो खो और कबड्डी आपको दोनों दिखाई दे रहे होंगे। अगला question, Moinuddin Daula cup tournament कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? ध्यान रखिएगा ये भी हाल ही में जो अभी फरवरी में एग्जाम हुआ है, तो ये आपका क्रिकेट से रिलेटेड है। और इससे पहले आपसे पूछा गया था कि मुश्ताक अली ट्रॉफी किससे है, तो ये भी मुश्ताक अली ट्रॉफी पूछा गया था। मुश्ताक अली ट्रॉफी भी आपका किससे रिलेटेड है? मुश्ताक अली ट्रॉफी भी आपका क्रिकेट से। ये 2020 है, फर्स्ट क्लास 2020 टाइप सीरीज है। आगे बढ़ते हैं, कैपिटल ऑफ फिजी पूछा था, तो कल मैं आपको ध्यान रखेगा, कल जो मेरा सवा सात बजे सेशन होगा, कल हमारा सवा सात बजे कंट्रीज कैपिटल और उनकी करेंसीज पे बेस होगा, तो कल जरूर सेशन को अटेंड करेगा और सेशन को शेयर और लाइक अभी करते हुए जरूर चलेगा। इसके बाद इसकी जो कैपिटल है सुआ, ठीक है, इसकी कैपिटल है क्या है? सुआ। ये एक पोलिनेशियन कंट्री है। फिर कैपिटल ऑफ कजाकिस्तान, कजाकिस्तान की जो कैपिटल है ना वो हाल 2019 में चेंज की गई थी, पहले अस्ताना थी, उसका नाम बदल के क्या कर दिया, नूर सुल्तान कर दिया गया था। कजाकिस्तान, कजाकिस्तान विश्व की सबसे बड़ी लैंड लॉक कंट्री है। ओके, सबसे बड़ी क्या है, लैंड लॉक कंट्री है। और ध्यान रखिएगा यूरेनियम का सबसे ज़्यादा डिपॉजिट आपका कजाकिस्तान में पाया जाता है। प्रोसेस कनाडा करता है, ठीक है, प्रोसेस कनाडा और ऑस्ट्रेलिया करता है। आगे बढ़ता है, कैपिटल ऑफ तजाकिस्तान, तो तजाकिस्तान की कैपिटल पूछी गई थी, यानी सेंट्रल एशियन कंट्रीज की आपसे कैपिटल को पूछा गया था। ओके, विदाउट ऑप्शन ये इस वजह से है क्योंकि ये आपका जो मेरे को क्वेश्चन मिले तो उस हिसाब से मैंने आपको बताया। तो कैपिटल क्या है आपके? दुशुम्बे। AFCAT का एग्जामिनेशन इजी होता है लेकिन ट्रिकी होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। AFCAT का एग्जामिनेशन इजी होता है लेकिन ट्रिकी होता है। लाइट मल्टी रोल एयरक्राफ्ट कौन सा है? लाइट मल्टी रोल तेजस क्या है? तेजस तो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है। मल्टी रोल एयरक्राफ्ट आपका एल सी एम आर, ये आपका ये है तो हमारा ये राफेल विमान, ये एल सी एम आर ही तो है, लाइट कॉम्बैट मल्टी रोल एयरक्राफ्ट है। ओके, हाँ, आदित्य कश्यप। अगला कैपिटल ऑफ हंगरी, हंगरी आपका बुडापेस्ट। कई बार मैंने क्लास में कराया था कि भाई डनूबे जो नदी है जो ब-, ब-, नौ दस कंट्री से यूरोप की होकर गुजरती है और उस पर वियना बुडापेस्ट इसकी हंगरी की कैपिटल है, तो ऑप्शन नंबर ये आपको ध्यान होना चाहिए था। बच्चे करके आए नीदरलैंड की कैपिटल एम्स्टर्डम, और नीदरलैंड में आपका जब भी नीदरलैंड का जिक्र करता था, ये नीदरलैंड का जिक्र क्यों करता था? क्योंकि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन तीन पार्ट्स में बटा हुआ है, तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है वो दी हेग नीदरलैंड में ही तो पड़ता है, वो दी हेग नीदरलैंड में ही तो पड़ता है। और सेशन को गाइस शेयर और लाइक ज़रूर करिएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, SI unit of luminous intensity, बच्चा बच्चा जानता है कि सात फंडामेंटल यूनिट है, कैडिला उसकी एसआई यूनिट है, तो इस तरीके से होता है। What is the best book for GK? Defence Adda पे सवा सात बजे से आठ, आठ बजे तक आपको जितने क्वेश्चन बनाए उनकी सीरीज बना के चलो, that is the best book. Okay, Chinook और रफाल ऑप्शन में तो, तो रफाल ही होगा, चिनूक तो भाई आपका क्या है? ओके, चिनूक, चिनूक आपका एयरक्राफ्ट तो है नहीं, वो तो हेलीकॉप्टर है, ठीक है। ओके, चेन्नई चिनूक तो आंसर है, क्या क्वेश्चन पूछा है? मल्टी रोल एयरक्राफ्ट, तो चिनूक कैसे होगा? ओके, चिनूक हेलीकॉप्टर है, एयरक्राफ्ट नहीं है, ठीक है। और अगर ये थोड़ा आउट ऑफ द बॉक्स आया था क्वेश्चन, ये आपका जापान का है और ओरिगामी, आप इसको डायलेक्ट से इसके उससे पकड़ सकते थे, ठीक है। फिर आपका international date line passes through, तो आपका ये बेरिंग सी, और कई बार बताता था ये ओ, आपका यूएसए और रशिया के बीच से गुजरती है, 180 डिग्री पे है, तो पैसिफिक ओशन, बेरिंग सी किसमें पड़ता है? पैसिफिक ओशन में तो पड़ता है। Okay, wake up India book किसने लिखी है? तो एनी वुड्स बेसेंट ने लिखी है, एनी बेसेंट। और ये भारत कांग्रेस की पहली फीमेल प्रेसिडेंट भी है, हाँ ठीक है, हाँ। और ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। आ, जून में स्किर्मिश हुई थी चाइना, तो गलवान वैली, गलवान के शेर थे, सिक्स सोलह बिहार रेजिमेंट के जवानों ने चाइनीज को मार दिया था हाथों से, हैंड टू हैंड कॉम्बैट में। ओके, फिर साउथ अंपायर जिनके पास नेवल थी, तो वो मेडिवल पीरियड में चोलास थे, ठीक है, चोला अंपायर। इसका एक रूलर था राज राजा फर्स्ट, जिसने वन थाउजेंड फोर्टीन में बृहदेश्वरा टेम्पल बनवाया था। नटराज की नाचती नर्तिका की मूर्ति इनसे संबंधित थी। फिर हु किल्ड जनरल डायर, तो सरदार उधम सिंह ने। ओके ओके सर क्वेश्चन था कि फर्स्ट प्रजल त्यागी। अभी मैं क्वेश्चन एक बार आपका समझता हूँ। ये देखो फिर एयरक्राफ्ट, एयरक्राफ्ट, अब हेलीकॉप्टर को कभी एयरक्राफ्ट में यूज़ नहीं करते, तो फिर तो चिनूक होगा मल्टी रोल में, लेकिन वो अटैक नहीं कर सकता। और आपका अपाचे जो है वो अटैक कर सकता है, लेकिन वो हैवी लिफ्ट नहीं कर सकता। मल्टी रोल का मतलब होता है कि वो अटैक भी कर सकता है, लिफ्ट भी उठा सकता है और वो डिफरेंट टाइप के काम कर सकता है। अब जैसे सुखोई मल्टी रोल के एयरक्राफ्ट है, वो आपका इंटरसेप्टर भी कर सकता है, डिफेंडर भी कर सकता है, ग्राउंड अटैक भी कर सकता है, एयर टू एयर कॉम्बैट भी कर सकता है, तो ये तरह, और सर्विलांस भी कर सकता है। तो इस वजह से उसे मल्टी रोल। जनरल डायर को सरदार उधम सिंह ने लंदन जाके ही मारा था, ठीक है, ओके। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं। कथकली कौन सी स्टेट से डांस है बिलोंग करता? बहुत सारे क्वेश्चन है ना, मैं बड़ी देर से बैठ के बना रहा था। जल्दी बताओ कथकली कौन सी स्टेट से डांस संबंधित है? कथकली, कथकली कौन सी स्टेट से है? अगर कथक की बात करें तो कथक तो आपका उत्तर प्रदेश से है, कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश से है, भरतनाट्यम आपका तमिलनाडु से है, मोहिनीअट्टम और कथकली आपका केरल से है, ठीक है, किससे है? केरल से है। आगे बढ़ते हैं, अगला question, who was the first chief justice of India? कई बार पढ़ाया था जब वो सेशन की, हीरालाल जे कानिया आपके फर्स्ट चीफ जस्टिस थे, ठीक है, Hiralal Jankidas Sudas Kania ji. Sukumar Sen first election commissioner थे, ओके, सुकुमार सेन क्या थे? फर्स्ट इलेक्शन कमिश्नर थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ओके एक सेकंड, अरे ये तो बहुत आगे चला गया question. Okay, first chief justice of India, okay अब आपका ये है। इसके बाद अगला question, what is the study of tissue? तो कई बार बताता हूँ कि भाई study of tissue is known as histology, study of cell is known as cytology, study of kidney cell is known as nephrology, study of liver cell is known as hepatology, study of nerve cell is known as neurology, study of skin cell is dermatology. 2019 में ये COP25 आपका सैन डिएगो चिली में होनी थी, लेकिन वहाँ पे एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट की वजह से इसे कहाँ पे किया गया था? इसे मैड्रिड में किया गया था। तो ये पूछा था ये कहाँ पे हुई थी, आप पेपर से आइडिया लगाए कि कौन सी चीज़ कहाँ पे हो रही थी, ठीक है। और ध्यान रखिएगा रामचरितमानस संस्कृत में किसने लिखी है तो <clears throat> तुलसीदास, ओके, तुलसीदास जी ने संस्कृत में लिखी है, ठीक है। और ध्यान रखिएगा, ओके, ये एक रामचंद्र, नेपाल में सागर माथा किसे कहा जाता है? अब आपसे चोमोलुंगमा पूछ ले, <coughs> इसकी रियल हाइट पूछ ले तो माउंट एवरेस्ट को कहा जाता है। माउंट एवरेस्ट नाम कब रखा गया था? नॉन परमानेंट, क्योंकि भारत नॉन परमानेंट चुना गया। यूनाइटेड नेशन, यूनाइटेड नेशन काउंसिल में आपका कितने होते हैं टोटल? पंद्रह सदस्य होते हैं, पांच परमानेंट होते हैं, दस नॉन परमानेंट होते हैं, जो दो साल के लिए बनते हैं। जो कितने साल के लिए बनते हैं? दो साल के लिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन कि माइकल हसी कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? तो माइकल हसी आपका क्रिकेट से रिलेटेड है। ये आज आपको मैंने केवल Previous Year Questions कराए हैं, ओके। ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर स्वतंत्रता के समय कौन थे? तो क्लीमेंट एटली, क्योंकि इसके बाद कल से हम एक प्रॉपर पूरा उस सेशन को लेके चलेंगे। क्लीमेंट एटली, रिकजैविक किसकी कैपिटल है? आइसलैंड की। आज सुबह भी मैं पढ़ाते पढ़ाते पता नहीं कहीं पर बता रहा था मैं आइसलैंड की कैपिटल कई बार। अगर आप में से जो बच्चे रेगुलर मेरे शो को देखते हैं, रेगुलर मेरे सेशन अटेंड करते हैं, तो कई बार मैंने ये चीज़ें आपको बताई हुई हैं। फिर आपका एक पूछा गया कि शाक्य मुनि कैसे कहा जाता है, तो भगवान बुद्ध को शाक्य मुनि कहा जाता है। वाटरलू की लड़ाई किस जो थी, वाटरलू की लड़ाई इसमें नेपोलियन हारा था, ठीक है। वाटरलू की लड़ाई कब हुई थी? फिर स्लोवेनिया किसकी कैपिटल? लजुबलजना पहला कंट्री था जिसने कोविड फ्री डिक्लेयर करा था 1900 में। कल ये क्वेश्चन कराया ना ओलंपिक वाला स्पोर्ट्स जीके में, देखो, और वही क्वेश्चन आया था कि ज्वाइन कब किया था, तो 1900 में। Joust term, Santosh, metal at liquid temperature, mercury, okay hmm okay sir, इससे पहले भी क्लास हुई है, हाँ मतलब आप कल से समझिएगा, कल से मैं दोबारा से ए टू जेड शुरू करूँगा। और इंडस वैली ब्रोंज है सिविलाइजेशन थी, Jama Masjid, first governor general after independence, ये सारी चीज़ें आपको कल पूरा ये कराऊंगा। पीडीएफ में आपको ये सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, सारा मैंने अरेंज कर रखा है, ठीक है। ये माउंट विच प्रूफ कौन सी कंट्री में? ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है माउंट विच प्रूफ, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ऑस्ट्रेलिया की हाईएस्ट प्रूफ है। इस तरीके के क्वेश्चन जरूर ध्यान रखिएगा और ध्यान से सुनो मेरी बात। अड्डा 247 में 77% ऑफ चल रहा है, इसका फ़ायदा उठाइए लाइव बैचेस, क्योंकि लाइव बैचेस में ना इंटरेक्शन ज़्यादा अच्छा होता है और उसमें आपको बहुत आसानी से पढ़ाया जाता है। अगर आप इच्छुक हैं तो आप डिफेंस के अड्डा 247 का मिशन AFCAT का ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं। 14 जून से शुरू हो रहा है और इसमें आपको हर चीज़ एकदम प्रॉपर कराई जाएगी। इंग्लिश, मैथ, आपका एक पूरा सिस्टमेटिक वे में कोर्स चलेगा। सबसे यूट्यूब में क्या होता है, सिस्टमेटिक तो चलता है लेकिन उसमें ना आ, आपका कम्युनिकेशन थोड़ा सा वो हो जाता है, ओके। हाँ, और कल से मेरी क्लास है, पहले आप मेरी क्लास अटेंड करो, ठीक है। ये फोर्टीन जून को बैच शुरू हो रहा है, पहले मेरी क्लास अटेंड करो, अच्छी लगती है तो डेफिनेटली ज्वाइन करना, ठीक है। और ध्यान रखिएगा CAPF। और अगर आप डिफेंस महापैक लेते हैं तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करके, ठीक है, आप क्या है पूरा एक साल तक ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ को में आप क्या है पूरे वन ईयर तक आप हमारे डिफेंस के महापैक का फ़ायदा उठा सकते हैं। इसमें आपको टेस्ट सीरीज मिलेंगी, जितने भी लाइव क्लासेस हैं जैसे CDS, CAPF, AFCAT, I net, AIRFORCE Y group, वो करने को मिलेगा, वीडियो कोर्स और ई बुक्स भी आपको मिलेंगी। तो इसके लिए आज ही ज्वाइन करें इस बेस्ट डिफेंस महापैक को 77% ऑफ पे, और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। मेरा नाम जीवेश कुमार है, मैं मिलूंगा कल आपसे, तब तक के लिए सभी को मेरी तरफ से जय हिंद, जय Bharat, God bless you all, bye bye, bye bye. मेरे बाद अभी मैथ की क्लास है CDS की, लेकिन 6 बजे AFCAT के लिए मैथ की क्लास होती है, ठीक है, ओके। 6 बजे आपकी मैथ की क्लास होती है और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आया करें। चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, bye bye, God bless you all.